नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। म्यांमार बॉर्डर पर भारत के साथ बहुत कुछ चल रहा है। ऐसी सिचुएशन में भारत के अंदर के कुछ मुख्यमंत्री, जैसे मिजोरम के मुख्यमंत्री, भारत सरकार का विरोध कर रहे हैं और ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि जिस समय म्यांमार के एक प्रांत, जिसको कारेन प्रांत कहते हैं, कारेन स्टेट कहते हैं, कारेन प्रोविंस कहते हैं, कारेन प्रोविंस में जब एयर स्ट्राइक तीन बार संडे की रात को और मंडे को, मंडे की सुबह को तीन बार एयर स्ट्राइक हुआ वहाँ के एथनिक ग्रुप कारेन को मारने के लिए, तो ये इल्ज़ाम लगाया गया कि वहाँ लगभग पाँच सौ लोग एयर स्ट्राइक में मरे और वो वहाँ से जब भारत के बॉर्डर की तरफ भागे तो भारत की सिक्योरिटी फोर्सेस ने लगभग एक सौ चौदह या पंद्रह लोगों की हत्या कर दी। ये कहा गया कि हत्या कर दी। ह्यूमन राइट कमीशंस एक्टिव हो गए हैं, United Nation human right commission statement दे रहा है और भारत के अंदर के तो ह्यूमन राइट के नाम से ढकोसला करने वालों ने तो जंग ही छेड़ दी है, क्योंकि उनको म्यांमार में हो रही एयर स्ट्राइक का बड़ा कष्ट है। कष्ट होना भी चाहिए, ठीक है कि उनको कष्ट है, लेकिन वो भारत को एक्यूज कर रहे हैं म्यांमार को करने के बजाय। क्या कारण है? क्योंकि भारत की सिक्योरिटी फोर्सेस ने किसी को भी भारत के बॉर्डर में अंदर नहीं आने दिया। कारण क्या था? मिजोरम के चीफ मिनिस्टर ने होम मिनिस्ट्री को कहा कि ये मिजोरम के अंदर जो हमारी उनके साथ ट्रीटी है म्यांमार की, उस ट्रीटी के तहत वो लोग बीस किलोमीटर तक अंदर आ सकते हैं, उनको रिफ्यूजी माना जाए, इन लोगों को भारत के अंदर रिफ्यूजी स्टेटस देते हुए खाने पीने की व्यवस्था की जाए, उनके रोजगार की व्यवस्था की जाए, और ये हमारे ही प्रकार के लोग हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारे उनके साथ ट्रेडिशनल संबंध हैं, हमारे शादी ब्याह उनके साथ होते हैं और पता नहीं क्या क्या। कारण लोग जो उस नॉर्थ ईस्टर्न रीजन पर रहते हैं वो म्यांमार में तो एक पूरा प्रोविंस उनका है, उसके साथ भारत में भी वो अंडमान निकोबार में रहते हैं। खासतौर से अंडमान के एक डिस्ट्रिक्ट में लगभग ढाई हज़ार से तीन हज़ार लोग पाए जाते हैं। और जो मिजोरम या मिजो जो कह रहे हैं या मिजोरम का चीफ मिनिस्टर जो कह रहा है, उनका कहना है कि इनके हमारे बहुत पारिवारिक संबंध हैं और ये हमारे ही प्रकार के लोग हैं, इसलिए इनकी सुरक्षा करना हमारा दायित्व बनता है और इन लोगों को हम सुरक्षा देंगे। लेकिन भारत सरकार ने असम राइफल्स को, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस को और वहाँ पर जो भी फोर्सेस तैनात हैं उन फोर्सेस को स्पेशल इंस्ट्रक्शन दिए कि इस प्रकार का कोई भी व्यक्ति भारत के बॉर्डर में अंदर एंट्री नहीं करना चाहिए। और यहाँ तक कि होम मिनिस्ट्री ने चीफ मिनिस्टर को, मिजोरम के चीफ मिनिस्टर को ये तक कह दिया कि रिफ्यूजी देना हमारा काम नहीं है, क्योंकि हम यूनाइटेड नेशन रिफ्यूजी कन्वेंशन का हिस्सा नहीं है, हम उसके डेजिग्नेटरी नहीं है, हमने उसको साइन नहीं किया, इसलिए हम रिफ्यूजी स्टेटस नहीं दे सकते। अभी हालांकि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में रोहिंग्या, वो रोहिंग्या भी म्यांमार से ही आते हैं, रोहिंग्यास को लेकर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में भारत सरकार ने साफ साफ दो टूक शब्दों में अपना एफिडेविट लगाया और उस एफिडेविट में उन्होंने कहा कि भारत को हम किसी भी प्रकार से बाहरी लोगों का अड्डा नहीं बनने देंगे और ये हम इसके लिए दृढ़ संकल्प हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने जब उनको नोटिस किया तो सुप्रीम कोर्ट को भी भारत सरकार ने कहा ये भारत के एक्सटर्नल अफेयर्स का मामला है और भारत के एक्सटर्नल अफेयर्स दूसरे कंट्री के साथ भारत कैसे ट्रीट करे, इस पर सुप्रीम कोर्ट का कोई इंटरवेंशन नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट एक म्यूनिसिपल लॉ है और म्यूनिसिपली भारत के रहने वाले सिटीजन्स के लिए ही वो ट्रीट करते हैं, या भारत में जो वीज़ा लेकर या लीगल तरीके से एंट्री मारी उन पर ही सुप्रीम कोर्ट कुछ बात टिप्पणी कर सकता है। जो लोग इलीगल इमिग्रेंट्स हैं और उन्होंने भारत में अड्डा बना के रखा है, उनके लिए भारत सरकार, आज की भारत सरकार किसी भी प्रकार का कोई रियायत बरतने वाली नहीं है। उन लोगों को अपने देश में ही जाना पड़ेगा। यहाँ तक कि असम राइफल और वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन को भारत सरकार ने ये निर्देश दिया मिजोरम में कि जो लोग अगर आ भी गए हैं तो उनको चिन्हित किया जाए और उनको डिपोर्ट किया जाए, वो वो म्यांमार में जाएं, चाहे वो रोहिंग्या हों, चाहे वो कारन जाति के लोग हों। अब यहाँ ये जानना बहुत आवश्यक है कि कारन जाति क्या है। ये एक्चुअली चीन और तिब्बत का मिक्स्ड आबादी है जो किसी प्रकार से म्यांमार में घुस गई। उस समय म्यांमार अब एक एक स्वतंत्र प्रोविंस हुआ करती थी। अंग्रेजों ने म्यांमार में बाप्टिस्ट क्रिश्चियंस की मिशनरियां भेजी, जैसे भारत में बाकी जगहों पर मिशनरियां भेजी वैसे वहाँ भी मिशनरी 1830 में गई और 1830 में मिशनरीज ने जाकर वहाँ कारन को टारगेट बनाया, क्योंकि कारन जाति के लोग वहाँ माइनॉरिटी में थे या एथनिक कहे गए और लगभग तीसरी बड़ी आबादी कारन लोगों की है। कारन में कुछ बुद्धिस्ट भी अपने आप को कहते थे, जो बुद्धिस्ट कहते थे उनमें बाप्टिस्ट क्रिश्चियंस ने जाकर कन्वर्जन करवाया और कन्वर्जन करवाने के बाद उनको बाप्टिस्ट क्रिश्चियन बना दिया। और जो क्रिश्चियन बनना शुरू हुए तो 1886 में ब्रिटिश इंडिया ने उस पर कब्जा करने के बाद उसको ब्रिटिश इंडिया का पार्ट बना लिया। हालांकि 1947 में स्वतंत्रता के बाद 1948 में वो वो म्यांमार स्वतंत्र हुआ और 1948 में जब म्यांमार स्वतंत्र हुआ तो वो हिस्सा जो कारन का हिस्सा था वो म्यांमार का ही हिस्सा, चूंकि पहले से था, वो म्यांमार का हिस्सा हो गया। कारन लिबरेशन आर्मी बन गई। कारन लिबरेशन आर्मी ने वहाँ अपने आप को ऑटोनॉमस, जैसे हमारे यहाँ जम्मू एंड कश्मीर में ऑटोनॉमस हमको बनाया जाए, देश से कुछ अलग हमको रियायतें दी जाएं। और कारण वैसे भी आजकल मशहूर है पूरे वर्ल्ड में, अगर कारण शब्द का मतलब निकालेंगे तो उसका मतलब होता है ब्रेव वीमेंस। ब्रेव वीमेंस मतलब वो महिलाएं जो अपने आप को कुछ विशेष मानती हैं और प्रिविलेज रखती हैं और उन वो अपने आप को बाकी कम्युनिटी के साथ नहीं मिलाती। हालांकि वो जनरल मीनिंग है, ग्रामेटिकल मीनिंग है, लेकिन कारण अब वो लोग हैं जो कारण प्रोविंस में रहते हैं म्यांमार में, लेकिन वो सिनो तिब्बतन प्रजाति के हैं। कुछ लोगों का दावा है कि वो चाइना की गोबी डेजर्ट से भी आते हैं और वो वहाँ जाकर बस गए। अब वो वहाँ पर जब म्यांमार में एक ऑटोनॉमस कारण स्टेट बनाना चाहते हैं और ऑटोनॉमस कारण स्टेट के लिए उन्होंने जब कारण लिबरेशन आर्मी बनाई तो कारण लिबरेशन आर्मी ने हथियारों को धारण किया। हथियारों को धारण करने के बाद म्यांमार सरकार के खिलाफ उन्होंने युद्ध करना शुरू कर दिया। युद्ध आंदोलन इस स्टेट पर, स्टेज पर पहुंचा कि म्यांमार को कंट्रोल करना मुश्किल हो गया और एक राष्ट्र की जो फिलॉसफी है वो मुश्किल हो गई, क्योंकि अब ये पहले से वो चाइना के मूल निवासी हुआ करते थे, तो चाइना ने उनकी मदद करनी शुरू की अड़तालीस के बाद, और उनचास में जब जब इन्होंने सत्ता हथियाई कम्युनिस्टों ने, तो वहाँ पर कम्युनिज्म की फिलासफी और इस नाम से उनको अपने नज़दीक खींचा गया कि तुम भी चाइनीज़ हो, हम भी चाइनीज़ हैं, और वहाँ पर एक डिस्टर्बेंस करना शुरू किया। दूसरा, जो क्रिश्चियंस हो चुके थे वो ज़्यादातर या तो कनाडा में शिफ्ट हो गए, उनमें से एक बड़ी आबादी कनाडा में शिफ्ट हो गई, अमेरिका में शिफ्ट हो गई, और वहाँ से उन्होंने यहाँ पैसा सप्लाई करना शुरू किया और कन्वर्जन का काम शुरू किया। नतीजा तो वो होना ही था कि जो बुद्धिस्ट हैं वो बुद्धिस्टों को भी आपने सिनो बुद्धिस्ट बता दिया, वो म्यांमार के बुद्धिस्ट नहीं, और एक नई कैटेगरी बुद्धिस्टों की निकालकर वहां खड़ी कर दी। इसलिए वो गुरिल्ला युद्ध पर उतर आए और म्यांमार की सरकार को जितना डिस्टर्ब कर सकते थे उतना डिस्टर्ब आतंकवाद टाइप का एक मूवमेंट वहां पर शुरू कर दिया। ये बात है कि म्यांमार के अंदर एक पूरा डिस्ट्रिक्ट है जिसको कारण स्टेट्स मुट्रो डिस्ट्रिक्ट कहते हैं। एक रिवर है सालविन रिवर। सालविन रिवर एक ऐसी रिवर है जिससे ऐसा लगता है कि वो कटा हुआ हिस्सा है, जैसे कश्मीर का हिस्सा अगर बीच में जम्मू से जाएंगे तो अगर वो दर्रा ना हो तो कश्मीर का हिस्सा कटा हुआ सा लगता है, नॉर्थ ईस्ट का हिस्सा भारत से कटा हुआ सा लगता है। जो शरजुल ईमान कह रहा था कि असम की नैक जो है उस नैक को अगर हम बंद कर दें जो सिक्किम से जाती है तो वो हिस्सा कट जाएगा और हम भारत में मूवमेंट अच्छा चला लेंगे। वैसे ही कारण प्रोविंस जो है वो एक रिवर है सेल्विन रिवर म्यांमार से, वहां से वो उसको दूर करती है, चूंकि बड़ी रिवर है इसलिए वो कंट्री अगर वहां से लगता है देखने में कि ये दो हिस, इस हिस्से हैं अलग-अलग, उनकी कम्युनिकेशन, उनका रास्ता नदी के ऊपर से जाता है, इसलिए वहां पर मूवमेंट चलाना भी आसान हो जाता है और दूसरे कंट्रियों को वहां डिस्टर्ब करना भी आसान हो जाता है। जब ये सब कुछ वहां चल रहा था, इसी दौरान अभी कुछ दिन पहले ही वर्ल्ड की बहुत सारे कंट्री, बहुत सारे कंट्रीज मतलब बड़े कंट्री जिसमें Russia, China, Pakistan, Bangladesh, Vietnam, Laos, Thailand और दूसरे कंट्री शामिल हैं, जब शामिल हुए जब वहां पर टाटमांडा डे की परेड चल रही थी, भारत भी उसमें शामिल हुआ। अब इनका कहना यह है कि टाटमांडा परेड पे भारत शामिल हुआ और उसके कुछ ही समय बाद ये वहां पर इस तरह का मूवमेंट शुरू हो गया और इस तरह के मूवमेंट में आर्मी ने म्यांमार की आर्मी ने वहाँ एक्शन लेना शुरू किया और उन्होंने एयर स्ट्राइक कर दिया। एयर स्ट्राइक उन्होंने संडे की रात को और मंडे की दिन में सुबह को उन्होंने तीन बार एयर स्ट्राइक किया, जिसमें 500 से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो गई। और कारण क्या है कि वो गुरिल्ला युद्ध छेड़े हुए थे, वो ऑलरेडी कैंपों में रह रहे थे और वो इस बात पर अड़े हुए हैं कि वो एक अलग ऑटोनॉमस क्षेत्र बनाएंगे। भारत सरकार भी इस विषय पर बड़ा परेशान भारत में रही है, क्योंकि हमारे यहाँ भी बहुत सारे ऑटोनॉमस स्टेट बनाने मांग मांगने वाले लोग हैं। ये मिजोरम जो है वो Mizo federation, independence Mizo federation, ये भी एक जो आज के मुख्यमंत्री वहाँ के हैं वो भी इसी मूवमेंट में एक लंबे जब समय तक लगे रहे थे कि वो मिजोरम को या मिजो जाति को फ्रीडम कर फ्री करवा देंगे और अलग एक ऑटोनॉमस बॉडी बनाएंगे। हालांकि भारत सरकार ने स्वीकार करते हुए असम को तोड़कर मिजोरम बना भी दिया, लेकिन फिर भी दिल को चैन नहीं पड़ता है और वो लगातार गतिविधियों में शामिल रहते हैं, बॉर्डर के इस तरफ भी और बॉर्डर के उस तरफ भी। इसीलिए दोनों की घालमेल से कुछ नई खिचड़ी पक रही थी। उस नई खिचड़ी को जो पक रही थी उसमें म्यांमार की सरकार ने जो एक्शन लेना शुरू किया और म्यांमार की सरकार ने वहां मिलिट्री ऑपरेशन चलाए, जिसको जो जो आर्मी वहां की इस समय काम कर रही है वो फ्री बर्मा रेंजर्स या बर्मा फ्री रेंजर्स के नाम से कर रही है और वो रेंजर्स बॉर्डर पर काम करते हैं। उन्होंने जितने भी कारेन जाति के लोगों ने वहां ऑटोनॉमस या फ्री करने की बात करी, अब वहां एक विशेष तरह की प्रॉब्लम चल रही है। प्रॉब्लम यह है कि ओरिजिनल म्यांमार के लोग वर्सेस ये कारण लोग जो चाइना से आए, कारण वर्सेस ओरिजिनल म्यांमार। अब कारण में भी कारण बुद्धिस्ट और कारण क्रिश्चियन और म्यांमार का बुद्धिस्ट क्रिश्चियन तो अंग्रेजों ने बनाया था, हमारे नॉर्थ ईस्ट में भी पूरा ये प्रयास चलता रहा। और आपको मालूम है कि मदर टेरेसा जैसे जिनको मदर का दर्जा देने का काम किया गया सिस्टमेटिक जानबूझकर, वो अपने देश में जितनी गरीबी थी और परेशानी थी वहाँ छोड़कर हमारे यहाँ नॉर्थ ईस्ट में लग गई। और ज़्यादातर मिशनरियाँ आज भी नॉर्थ ईस्ट में ही काम करती हैं। क्यों? क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में एथनिकली लोग कई प्रकार के जनजातियों के लोग रहते हैं, उनको बरगलाना और उनको चलाना आसान हो जाता है, उनको आसानी से कन्वर्ट किया जा सकता है और उनको एक नई बयार बताई जा सकती है। और इस माध्यम से देशों को तोड़ने के लिए या देश को कमज़ोर करने के लिए वो चाल लगातार चलते रहते हैं। ऐसा कहना है कि लगभग 30 से 40 लाख कारण लोग इस प्रांत में रहते हैं, जिनके सामने इस समय बहुत संकट है। और भारत के कम्युनिस्ट खास तौर से जो भारत में काम करते हैं और भारत के जो ग्रुप्स हैं वो लगातार इस बात को वर्ल्ड फोरम पर उठा रहे हैं कि भारत सरकार क्यों नहीं करती है। मजे की बात यह है कि युद्ध चल रहा है कारण वर्सेस म्यांमार की आर्मी, और म्यांमार की आर्मी कोई भी आर्मी हो, हमारे देश की भी आर्मी हो, अगर कोई ऑटोनॉमस बॉडी या अलग देश और सेपरेट स्टेट और सेपरेटिस्ट करने की कोशिश करेगी तो ये आर्मी की जिम्मेवारी बनती है कि वो उनको डिप्रेस करे और उनके खिलाफ जो काम कर कार्रवाई कर सकती है तो करे, और अगर फिर भी नहीं मानते तो फिर सीधा डायरेक्ट एक्शन ले। म्यांमार की आर्मी इस समय यही कर रही है कि कारण जो बाहर के आए हुए लोग हैं उनको वो लगातार कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कारण चूंकि विदेशों से फंडेड है, चाइना के द्वारा उसमें फंडेड है और कनाडा उसमें इन्वॉल्व है, यहाँ तक कि हमारे यहाँ के मिजो चीफ मिनिस्टर भी उसमें इन्वॉल्व लगता है कि वो हैं। ऐसी परिस्थिति में म्यांमार की आर्मी का एक्शन लेना स्वाभाविक था। तो आप देख लीजिए, ये जो लोग ये कहने वाले हैं जिनका ये कहना है कि अरे भाई कोई भी रिलीजन अडॉप्ट करे आपको क्या, कोई मुसलमान हो जाए आपको क्या, कोई मुसलमान से शादी कर ले आपको क्या, कोई क्रिश्चियन हो जाए आपको क्या, कोई क्रिश्चियन से शादी कर ले तो आपको क्या, या वो बुद्धिस्ट के तमाम ग्रुप, भारत में बुद्धिस्ट के तमाम ग्रुप नए नए खोल लिए गए हैं। एक बुद्धिस्ट नवबुद्ध जिसने कहा बुद्ध के फॉलोवर, लेकिन हम नई विचारधारा के हैं और हम अलग बुद्ध हैं, हम हिंदू नहीं हैं, ये नवबुद्ध की फिलॉसफी आ गई। अब नवबुद्ध में भी एक नई बात आ गई, अंबेडकर वाले, यानी कि जो भारत में शेड्यूल कास्ट है वो कह रहा है कि हम नवबुद्ध हैं लेकिन हम अंबेडकरवादी नवबुद्ध हैं। अब आप देखिए जितने इस प्रकार के ग्रुप्स तैयार किए जाते हैं, इनकी फंडिंग की जाती है, इनके सेमिनार वगैरह किए जाते हैं, इससे एक नई बात दिमाग में आती है और वो सेपरेट ग्रुप बनते चले जाते हैं देश को डिस्टर्ब करने के लिए। ऐसे ही भारत में क्रिश्चियन कन्वर्जन करा जाए और क्रिश्चियंस को फिर कहा जाए कि तुमको भारत सरकार सताती है। और देखिए भारत तो भुक्तभोगी बहुत पुराना है, क्योंकि जब मुसलमान भारत में आए, आक्रांता भारत में आए, तो उन्होंने हिंदुओं की ही माताओं बहनों के साथ गलत किया, कन्वर्जन करवाया, कन्वर्जन करवाकर अपनी अपनी पौध तैयार की, और जो मुसलमान अब उन्होंने नया बनाया वो कुछ समय सौ दो सौ साल तो उसको, तीन सौ साल तक तो उसको याद था कि नहीं हमारे पूर्वज हिंदू हैं और हमें वहाँ नहीं आ, इनके चक्कर में नहीं पड़ना। लेकिन उसके बाद स्वतंत्र भारत के बाद, खासतौर से या स्वतंत्र भारत से पहले जब अंग्रेजों ने उन्नीस सौ छह का आ, मुस्लिम लीग बना दी तो उन्होंने एक आइडेंटिटी दे दी कि आपकी आइडेंटिटी है तो मुसलमान ही हो, तुम हिंदू जाति के मुसलमान नहीं हो। सैंतालीस के बाद वो फिर से भारत में है और अभी भारत में क्या चल रहा है, आप विदेशी रिलीजन को मानकर, आपके पूर्वजों ने 200 साल, 300 साल, 400 साल पहले कभी भी वो उनकी बात मानी होगी या उनके बहकावे में आ गए, पैसे के दम पर आ गए, सत्ता के लोभ लालच में आ गए, जैसे भी आप कन्वर्ट हुए वो लोग कन्वर्ट हो गए। लेकिन अब वो ये कहने लगे हैं कि हम हिंदू नहीं हैं और हिंदू तो काफिर होता है, हिंदू को तो मरना चाहिए। ये जो प्रॉब्लम भारत में चल रही है उसका मेन कारण कन्वर्जन था। ये मुसलमानों को भी मालूम था कन्वर्जन से ही हिंदुस्तान डिस्टर्ब किया जा सकता है, ये क्रिश्चियनों को भी मालूम था कि कन्वर्जन से ही हिंदुस्तान डिस्टर्ब किया जा सकता है। और आज फिर से नए सिरे से चूंकि मुसलमान और क्रिश्चियंस के खिलाफ तो लोग खड़े हो गए हैं और देश में एक जागरूकता फैल गई है कि नहीं, क्रिश्चियन बनने का मतलब है देश के विरुद्ध खड़ा होगा, मुसलमान होने का मतलब है देश के विरुद्ध खड़ा होगा। और अब उसको ये समझाया जाएगा कि खाड़ी में ही तुम्हारे भगवान रहते हैं और उनकी बात तुमको माननी है, चाहे यहाँ की जो परिस्थिति है उससे सूटेबल हो ना हो, और अगर जो नहीं मानेगा तो वो काफिर है, उसकी हत्या करनी चाहिए। इसीलिए वसीम रजवी 26 आयतें कुरान की लेकर आए और उन्होंने कहा कि भाई ये तो खाड़ी में चलती होगी, खाड़ी के हिसाब से ठीक हो सकती है, लेकिन हमारे देश के लिए ठीक नहीं। हमारे देश में तो ये हमारे देश की जो तहजीब है जिसमें हमने सबको अडॉप्ट कर लिया, सबको स्वीकार किया, उसके खिलाफ चली जाती है और वो उन्हीं को मारने लगे जिन जाति के वो बेसिकली लोग हैं। बवाल आप देख ही रहे होंगे कैसा चल रहा है। यही प्रॉब्लम नॉर्थ ईस्ट की रही, हालांकि धीरे धीरे नॉर्थ ईस्ट सुधर रहा है, और ये प्रॉब्लम म्यांमार में भी रही। तो जो लोग भी कहने मदर टेरेसा के आने से ये वो अच्छा कर गई और कन्वर्जन कर गई, उस पीढ़ी को ये एहसास नहीं होता कि वो क्या कर गई। उस पीढ़ी को लगता है कि नहीं हम कुछ अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन अगली पीढ़ियां जब दो तीन जाती हैं तो दो तीन पीढ़ियों के बाद वो कट्टरपंथ शुरू हो जाता है, और कट्टरपंथ उनको अपने पूर्वज कहीं इंग्लैंड और अमेरिका में दिखने लगते हैं, उनको अपने पूर्वज कहीं मक्का और मदीना में दिखने लगते हैं, उनको अपने पूर्वज कहीं चीन में दिखने लगते हैं। जैसे बुद्धिस्ट भारत का एक नई पौध तैयार करने की नवबुद्ध तैयार चाइना करवा रहा है, तो नवबुद्ध ये कहने लगा कि हम हिंदू नहीं हैं और हमारा तो बेसिकली हिंदुओं से कोई नाता ही नहीं है। ये सब कुछ देशों को डिस्टर्ब करने के लिए विदेशी शक्तियां करती हैं और फिलोसोफर तैयार करती हैं, इनके लिटरेचर लिखवाती हैं। उन लिटरेचर्स के आधार पर उन देशों को डिस्टर्ब किया जाता है। और जिस जिस तरह से देश में इस तरह की कई एक एथनिक ग्रुप्स बन जाएंगे, देश गृह युद्ध की तरफ बढ़ने लगता है, और जैसे ही गृह युद्ध की तरफ देश बढ़ता है तो विदेशी शक्तियां आकर उस देश को कब्जा कर लेती हैं। चीन ने तो पिछले सत्तर साल में आपने चीन के बारे में देखा ही है कि उन्होंने जो उनकी क्षेत्र था लगभग 40 लाख किलोमीटर, 45 लाख किलोमीटर का उनका क्षेत्र था, आज वो निन्यानवे लाख किलोमीटर के लगभग या एक निन्यानवे लाख स्क्वायर किलोमीटर की तरह का उनका क्षेत्र है। उन्होंने इन कंट्रियों को डिस्टर्ब किया और उन कंट्रियों को शिनजियांग को, तिब्बत को या और जो दूसरे प्रोविंस हैं उन प्रोविंसों पर कब्जा कर लिया। और उसके बाद जो ये एथनिक ग्रुप तैयार हुए थे जिन्होंने वहां डिस्टर्ब किया था, उन्हीं की मारकाट करके उनको भी क्लीन कर दिया। और उनको क्लीन करने के बाद सिर्फ अपनी एक ही फौज फौज रखी और वो लिबरेशन आर्मी यानी कि जो चीन की कम्युनिस्ट पार्टी या कम्युनिस्ट विचारधारा के लोग थे, बाकी लोगों की सबसे ज़्यादा अगर कहीं हत्या हुई तो चीन में हुई। अंग्रेजों ने भी ऐसे ही किया, ये भारत में भी ऐसा चल रहा है। और अगर बाई चांस ईश्वर न करे, और कभी हो नहीं सकता, हालांकि जनरली भारत इस बात के लिए प्रिपेयर्ड रहता है और भारत में तमाम तरह के मूवमेंट चलते ही रहते हैं। इन लोगों के खिलाफ दो हज़ार के बाद एक बड़ा मूवमेंट चल रहा है, वो आपको दिख भी रहा होगा, क्योंकि सरकार दूसरे प्रकार की है। सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका सम्मान, सबका विश्वास, लेकिन तुष्टिकरण किसी के साथ नहीं। और तुष्टिकरण जो, जो करने की कोशिश करेगा, जो अपने आप को ऑटोनॉमस बताने की कोशिश करेगा, जो भारत के खिलाफ बोलने की कोशिश करेगा, जो कहेगा कि हम अलग हैं, उनका क्या हश्र होगा। UTTER PRADEsh में तो गाड़ियां पलटती हैं और दूसरी जगहों पर क्या होता है वो आपको दिख रहा है। लेकिन ये हम सबको सोचने की आवश्यकता है कि म्यांमार की ये सिचुएशन सिर्फ इसलिए इसलिए आई क्योंकि म्यांमार का कारण लोग ये कहना शुरू कर दे कि हम कारण बुद्धिस्ट हैं, हम सामान्य बुद्धिस्ट, म्यांमारी बुद्धिस्ट नहीं हैं। ये किसी न किसी ने तो पीछे से उनको समझाया ही होगा, कहीं से आ, उनको सब सपोर्ट भी हुआ होगा, कहीं उनकी रिसर्चें हुई होंगी, कहीं उनका लिटरेचर छपा होगा, और इस तरह के सेमिनार और कार्यक्रम ऑर्गेनाइज कर करके उन लोगों को भड़काने का काम भरपूर हुआ होगा। आज भारत सरकार ने इनमें से एक भी व्यक्ति को भारत में एंट्री मारने नहीं दिया और साथ में ये भी कहा कि भारत में रोहिंग्या सहित जो भी इस बॉर्डर से आ चुके हैं उनको भी म्यांमार में डिपोर्ट किया जाएगा। अगर भारत के लोगों को कष्ट है तो वो यूएनओ से कहें, भारत के लोगों को कष्ट है तो वो दूसरे कंट्रियों से कहें, भैया भारत तो ऑलरेडी ओवर पॉपुलेशन का शिकार है और इस ओवर पॉपुलेशन में हम किसी एथनिक ग्रुप को भारत में नहीं एंट्री देने दे सकते हैं। और जो एंट्री ले चुके हैं, चाहे वो हिंदुस्तान के हिंदुस्तान के पुराने हिस्सों के मुसलमान हों, पुराने हिस्सों के क्रिश्चियन हों, या और भी लोग हों जो म्यांमार बॉर्डर से रोहिंग्या वगैरह आने की कोशिश कर रहे हों, इनको हम भारत में एंट्री नहीं देने दे सकते हैं क्योंकि हमारी अपनी प्रॉब्लम्स हैं। इसलिए भारत सरकार का एक्शन आज पुरानी सीखों को ध्यान में रखते हुए, पुराने दर्दों को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार अपने ही एक्शन में दिखी। Thank you very much.